साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं। साध संगत जी, आज की साखी का शीर्षक है गुरु की महिमा गुरु ही जाने। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, मनुष्य जन्म से लेकर मृत्यु तक किसी न किसी से कुछ न कुछ अवश्य सीखता है। जिससे भी हम सीखते हैं हमें उसे गुरु रूप में सम्मान देना चाहिए। शास्त्रों में गुरु की अपार महिमा बताई गई है। एक बार की बात है कि एक संत जी के पास तीस सेवक रहते थे। एक सेवक ने गुरु जी से प्रार्थना की, महाराज जी मेरी बहन की शादी है तो आज एक महीना रह गया है, मैं दस दिन के लिए वहाँ जाऊँगा, आप कृपा करें, आप भी मेरे साथ चलें। गुरुजी ने अपने सेवक को कहा, बेटा देखो ये समय बताएगा, नहीं तो तेरे को तो हम जाने ही देंगे। उस सेवक ने बीच बीच में इशारा गुरुजी की तरफ किया कि गुरुजी कुछ न कुछ मेरी मदद कर दे। आखिर वह दिन नजदीक आ गया। सेवक ने कहा, गुरुजी मैं कल सुबह जाऊंगा। गुरुजी ने कहा, ठीक है बेटा। सुबह हो गई। जब सेवक जाने लगा तो गुरुजी ने अपने सेवक को पाँच किलो अनार दिए और कहा, ले जा बेटा, भगवान तेरी बहन की शादी खूब धूमधाम से करे, दुनिया याद करे कि ऐसी शादी तो हमने कभी देखी ही नहीं। और गुरुजी ने साथ में अपने दो सेवक भी उस सेवक के साथ भेज दिए और उन्हें कहा, तुम शादी पूरी करके आ जाना। वो सभी सेवक गुरु के आश्रम से चल पड़े। जब वो सेवक गुरु के आश्रम से कुछ किलोमीटर की दूरी पर आ गए तो जिसकी बहन की शादी थी वो सेवक दूसरों से बोला, गुरुजी को पता ही था कि मेरी बहन की शादी है और हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, फिर भी गुरुजी ने मेरी मदद नहीं की। दो तीन दिन के बाद वो सेवक अपने घर पर पहुंच गया। उस सेवक का घर राजस्थान रेतीले इलाके में था और वहाँ कोई फसल नहीं होती थी। वहाँ के राजा की लड़की बीमार हो गई तो वैद्य जी ने बताया कि इस लड़की को अनार के साथ अगर ये दवाई दी जाएगी तो ये लड़की ठीक हो जाएगी। अब राजा ने अपने राज्य में मुनादी करवा रखी थी कि अगर किसी के पास अनार है तो राजा उसे मुंह मांगा इनाम देंगे। इधर मुनादी वाले ने आवाज़ लगाई, अगर किसी के पास अनार है तो जल्दी आ जाओ, क्योंकि राजा को अनारों की सख्त ज़रूरत है। जब ये आवाज़ उन सेवकों के कानों में पड़ी तो वो सेवक उस मुनादी वाले के पास गए और कहने लगे, हमारे पास अनार हैं, हमें राजा के पास लेकर चलो।
अब राजा जी को जाकर अनार दिए गए, अनार का जूस निकाला गया, लड़की को दवाई दी गई तो वो लड़की बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। राजा ने पूछा, तुम कहाँ से आए हो? तो सेवक ने सारी हकीकत राजा को बता दी। राजा ने कहा, ठीक है, तुम्हारी बहन की शादी मैं करूँगा। राजा ने हुक्म दिया कि इस लड़की की शादी ऐसी होनी चाहिए जिसे देखकर लोग ये कहें कि ये राजा की लड़की की ही शादी है। सभी बारातियों को सोने चांदी के गहने उपहार में दिए गए। बारात की सेवा बहुत अच्छी हुई। लड़की को बहुत सारा धन दिया गया। लड़की के माता पिता को बहुत ही ज़मीन जायदाद और आलीशान मकान और बहुत सारे रुपए पैसे दिए गए। उस सेवक की बहन राजी खुशी विदा होकर चली गई। अब सेवक सोचने लगा, गुरु की महिमा गुरु ही जाने, मैं तो ना जाने क्या क्या सोच रहा था गुरु के बारे में। अब मेरे गुरुजी के वचन थे, जा बेटा, तेरी बहन की शादी ऐसी होगी कि दुनिया देखेगी। साध संगत जी, संत वचन हमेशा सच होते हैं। संतों के वचनों के अंदर बहुत ताकत होती है, लेकिन हम ना समझ ये समझ ही नहीं पाते। जो भी वचन संत निकालते हैं वो सिद्ध हो जाते हैं। हमें संतों के वचनों के ऊपर अमल करना चाहिए और विश्वास करना चाहिए, क्योंकि ना जाने संत मौज में आकर क्या दे दे और हमें रंक से राजा बना दे। साध संगत जी, भगवान विष्णु ने गुरु महिमा इस प्रकार बताई है। गुरु गूंगे गुरु बावरे, गुरु के रहिए दास। एक बार की बात है कि नारद जी भगवान श्री विष्णु जी से मिलने गए। भगवान ने नारद जी का बहुत सम्मान किया। जब नारद जी वापस गए तो भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी जी से कहा, हे लक्ष्मी, जिस स्थान पर नारद जी बैठे थे उस स्थान को गाय के गोबर से लीप दो। जब विष्णु जी ये कह रहे थे तब नारद जी बाहर ही खड़े थे। उन्होंने भगवान विष्णु की बात सुन ली और वो वापस भगवान विष्णु जी के पास आ गए। पूछने लगे, हे प्रभु, जब मैं यहाँ आया था तब आपने मेरा खूब मान सम्मान किया और जब मैं यहाँ से जा रहा हूँ तो आपने माता लक्ष्मी से ये क्यों कहा कि जिस स्थान पर नारद बैठा था उस स्थान को गोबर से लीप दो। भगवान विष्णु ने कहा, हे नारद, मैंने आपका सम्मान इसीलिए किया क्योंकि आप देव ऋषि हैं और मैंने देवी लक्ष्मी से ऐसा इसीलिए कहा क्योंकि आपका कोई गुरु नहीं है, आप निगुरे हैं। जिस स्थान पर कोई निगुरा बैठ जाता है वो स्थान गंदा हो जाता है।
अब ये सुनकर नारद जी ने कहा, हे प्रभु, आपकी बात बिल्कुल सच है, पर मैं गुरु किसे बनाऊं? प्रभु बोले, नारद, धरती पर चले जाओ, जो व्यक्ति तुम्हें सबसे पहले मिले उसे अपना गुरु बना लो। नारद जी ने भगवान को प्रणाम किया और वहां से चले गए। जब नारद जी धरती पर आए तो उन्होंने सबसे पहले मछली पकड़ने वाला एक मछुआरा देखा। वो मछुआरे से मिले। नारद जी वापस नारायण भगवान के पास गए। कहने लगे, महाराज, उस मछुआरे को तो कुछ भी नहीं आता, मैं उसे गुरु कैसे मान लूं? ये सुनकर विष्णु जी ने कहा, नारद, अपना प्रण पूरा करो। नारद जी वापस धरती पर आए और उस मछुआरे से कहने लगे, मेरे गुरु बन जाओ। अब पहले तो वो मछुआरा नहीं माना, बाद में बहुत मनाने से वो मान गया। मछुआरे को राजी करने के बाद नारद जी वापस भगवान विष्णु के पास गए। कहने लगे, हे प्रभु, मेरे गुरु को तो कुछ भी नहीं आता, वो मुझे क्या सिखाएंगे? अब ये सुनकर भगवान विष्णु को क्रोध आ गया। उन्होंने कहा, नारद, जो गुरु की निंदा करता है उसे कहीं पर भी उचित सम्मान नहीं मिलता। जाओ, मैं आपको श्राप देता हूँ कि आपको चौरासी लाख योनियों में घूमना पड़ेगा। अब ये सुनकर नारद जी ने दोनों हाथ जोड़कर कहा, प्रभु, इस श्राप से बचने का उपाय भी बता दीजिए। भगवान विष्णु ने कहा, इसका उपाय अपने गुरु से जाकर पूछो। नारद जी ने सारी बात जाकर अपने गुरु को बताई। तब गुरु ने कहा, ऐसा करना, भगवान से कहना चौरासी लाख योनियों की तस्वीरें धरती पर बना दें, फिर आप उस पर लेटकर गोल घूम लेना और विष्णु जी से कहना, मैं चौरासी लाख योनियों में घूम आया, मुझे माफ कर दो, आगे से मैं गुरु की निंदा नहीं करूंगा। अब नारद जी ने भगवान विष्णु के पास जाकर ऐसा ही किया। उन्होंने कहा, प्रभु, चौरासी लाख योनियों की धरती पर तस्वीरें बना दो। और फिर नारद जी उन पर लेट कर घूम लिए। कहने लगे, प्रभु, मुझे माफ कर दीजिए, आगे से मैं गुरु की निंदा कभी नहीं करूंगा। ये सुनकर भगवान विष्णु ने कहा, तुम जिस गुरु की निंदा कर रहे थे उसी ने ही तुम्हें मेरे श्राप से बचा लिया। तब भगवान विष्णु जी ने कहा, नारद जी, गुरु की महिमा अपरंपार है, गुरु की महिमा गुरु ही जाने। गुरु गूंगे गुरु बावरे, गुरु के रहिए दास, गुरु जो भेजे नरक को स्वर्ग की रखिए आस। गुरु चाहे गूंगा हो चाहे गुरु बावरा हो, गुरु के हमेशा दास रहना चाहिए। गुरु यदि नरक को भेजे तब भी शिष्य को ये इच्छा रखनी चाहिए कि मुझे स्वर्ग प्राप्त होगा, अर्थात इसमें मेरा कल्याण ही होगा। यदि शिष्य को गुरु पर पूर्ण विश्वास हो तो उसका बुरा स्वयं गुरु भी नहीं कर सकते। इसीलिए साध संगत जी, गुरु की महिमा अपरंपार है।
आप सभी को अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.